मद्यप्रदेश केबिनेट की बैटक आज बल्ला भावन में मानी मुख्यमंत्री शुवराज सिंग्य चौहन की अध्यष्टा में सब पनुए आज की केबिनेट की बैटक बिभाग बितरण के बाद की पहली बैटक थी और हमारी मानिता है कि यह मील का पत्थर साबित हुई गरीब के लिए किसान के लिए नौजवान के लिए आज केबिनेट ने तई किया है आज मद्यप्रदेश की केबिनेट मद्धी है यह ऐसा कदम है जो गरीब के कलन्यान में मील का पत्थर साबित होगा कोई भी साहुकार द्वारा अब ब्याज अपनी मर्जी से बसूला नहीं जा सकता है राज द्वारा जो ब्याज निर्धारित होगा वही लिना पड़ेगा वो युग आज से समाप जो पठानी ब्याज के रुप में जाना जाता है अपकोल पठानी ब्याज नहीं लएगा ये किसान की सरकार किसान के बेटे शिवराज सिंग की सरकार इसी तरह से अपनगी क्रत साहुकार कोई भी बीच में नहीं जाता है NBMC के उपर से ये जो है प्रावधा ये नियम लागू नहीं होगा अनसुचित जन्जाती का भी एक संसोधन विदेयक आज मद्यप्रदेश की केविनेट में आया और मद्यप्रदेश की केविनेट ने अनसुचित जन्जाती रिण मुक्ती विदेयक जो हमारे जंजाती भाई जो बनवासी भाई जो सुदूर ग्राणी तरचल में रहते हैं और उनको बोले वाले लोगों को जो ब्याज लिया जाता था अब ये पूर्ण तह 15 अगस्त 2020 तक ये पूरा का पूरा माफ कर दिया जाएगा ये विदेयक दोना ही विधान समा में लाए जाएंगे और इस्थापित किये जाएंगे महा महिम को भी भेजे जाएंगे इसी तरह से या अधनियम राज येवं केज सरकार, बैंक, NBFC, रिजर बैंक दोना अधनियम के अधनियम के प्रावदान को, कलेक्टर को क्रियर अधनियम के लिए अधिकरत किया गया है एक अन निर्णे में, महत्रपूर्ण निर्णे में, जो कांग्रेस की कमलना सरकार ने जनता का अधिकार शीरा था एक खरीद फरूप के सिस्टम को बढ़ावा देने के लिए मशिनरी का सास्थी का दुर्प्योग करने के लिए नगरपाल का, नगरपंचाय, नगर निगम में उन्होंने जिस तरह से जो सिधा जनता का अधिकारों से उसे बंचित किया था वह इंडारेक्ट चुनाओ कर दिया था पारिशदों के द्वारा कर दिया था जिससे वही विद्करती जो कांगरेश के द्वारा पैदा की गई यह उसे बढ़ावा मिलता उस पर लोग लगेगा और आज कैबिनेट के अंदर यह तैय किया गया है कि अब यह चुनाओ जो बदलाओ कांगरेश की सरकार ने पार्शदों के द्वारा चुनाओ का किया था अब वह सीधा जंता के द्वारा ही नगर पालका में नगर पंचायत में और नगर पालकाओं में होगा नगर सीमा प्रधी और बार्णों की संख्या में बगलाव और परिशी मंग की कारवाई की समय वई दो मां के स्थान पर अब छे मां की यह जाने का भी आज के नेड में नेड़े लिया है इसी तरह से मद्दप्रदेश सहकारी संसोधन विद्यक इसमें भी हमारे जन्तदी जो अलग रखे गए थे दूर रखे गए थे मैं नहीं कहता कि उपेख्षित रखे गए थे पर अब विधायक और सांसद भी इस के संसोधन के बास से दाराण कालीश के संसोधन के बास से अध्यक्ष्पत्र के आज से पास्त हो जाएंगे और विधायक विधान सवामें लाया जाएगा ह। भावानु थूरेपन में प्रास्ता'sक नेपटी का अधिकार था उसके निंपन्सवाबित कि 애ई है और अब इसमें बाबानों त्रेपन में रजिष्टार द्वारा नेको सोसाइटी के तीन सथा रजिष्टार के प्रत्निदी और बित्त सूपोशक संस्थाओं के प्रत्निदी इसके निमना अनुसार सदस्थ बनाए गए हैं आपके माध्यम से मैं ये भी बताना चाहूंगा, कि हिंदुस्तान और साइब हो सकता है विश्व के अंदर काम को बदले गारंटी के अंदर लाने वाली यह मंद्यखुदेश की सरकार पहली सरकार थी और मानी शिवराद सिंग्जी जब मुख मंत्री थी तो उटके समय पर पहली बार जिलाया करता जिसके एवज में हमें पु काम अधिकारी करके उसे दे देगा अब अधिकारी की आवश्यक्ता नहीं पढ़ेगी उनको दसरक उस दस दिन का इंतजार करना हूँगा और अधिकारी पर भी विभागी कारवाई प्रस्ता रहेगी कि उसने क्यों नहीं ऐसा किया है ये इसी तरह से मद्यपदेश ठ्रम संसोधर्म विदयक भी आज केविनेट के अंदर पास हुआ है उसके अंदर काफी महतपूर्ड नेने जो हमारे मैदूर भाई हैं खासकर इस दोर के मैदूर जो लवडाउन के अंदर बाहर से आये हैं प् प्रदेश के अधिया ये बात आच की है के माध्यम से पूरा का पूरा छोटे और मद्यले समयोकों की नियुक्ति और आवकास के बारे में भी आज मंद्योरी दी गई है बरतमान में सूप चुम उद्ध्यों को छोड़कर अन्य उद्यों करने निदी और बिणियन के अंतर प्रदेश के कैबनेट के द्वारा पास किये गए